अज़ा विडियो में आपको तीसरी मेडिसिन के बारे में बताऊंगा वो है रेड आर्ड कमपनी का एंटी क्लोरीन ये एंटी क्लोरीन मेडिसिन आपको लोकल मार्केट में 70 रुपीज में मिल जाएगा अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको इसे कप, कैसे और कितना यूज़ करना है अगर आप अपने अक्वारिय,-आंपका पानी चेंज करते हैं या उसमें पार्टिशेल चेंजिस देते हैं उस समय आप इस एंटीक्लोरीन का यूज़ कर सकते हैं अगर आप अपने aquarium में जील, नदी या फिर आरों का पानी यूज़ करें तो उसमें मौजूद heavy metals जैसे lead, mercury इन जैसी चीजों को anti-clorine खदम कर देता है अगर आप अपने aquarium का पानी चेंज करते हैं सर्दी के दिनों में या कभी भी तो आपको इसमें anti-clorine जरूर डालना चाहिए अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको इसे कितना डालना है तो 5 ml आप 25 लिटर वाटर में डाल सकते हैं अगर आप से 5 ml से जादा अगर आप फिस टैंक में डाल देते हैं तो फिसे इसको कोई भी नुक्सान नहीं होगा तो चलिए अब मैं आपको इस anti-clorine को अपने aquarium में डाल कर दिखाता हूँ अगर आप कोई भी medicine अपने aquarium में डालते हैं तो उसे शेक जरूर कर ले और मैं इसमें 5 ml ले रहा हूँ 5 ml यानिकी 1 टी स्पून अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा लाइक करें सबस्क्राइब करें और पहला आइकन दबाना ना बोलें जिससे की मेरी notification सबसे पहले आप तक पहुंच सकें मेरी नेक्स्ट वीडियो आने वाली है माला चीट ग्रीन एफ मेडिसिन पे जिसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते और उसे यूस कैसे करते वो मैं अपनी नेक्स्ट वीडियों बताऊंगा